जार्खन में लाग की पैदावार बढ़ाने और लाज से बने सावानों को बाजार दिलाने के लिए राज़ सरकार ने हाथ पाउ मारना शुरू कर दिया है क्योंकि यह लाग के उत्पादन की संभावना है तो उसे रोजगार परक बनाना भी जरूरी है ललना जब श्रेंगार करती है तो सिंदुरी मांग से लेकर होट की लाली की अपनी एहमियत होती है लेकिन कहीं कोई कलाई खाली न रह जाये इसलिए आली किसी चूडी वाली को जरूर पकड़ाती है और वो चूडी वाली जिसके मेहनत कितनी निराली है इसकी बानगी आपी हाँ देख सकते हैं यहां लाह की चूडीयां बन रही हैं सज्जा के साथ साबधानी भी चाहिए रांची के बुंडू के नवाडी में लाह से चूडी बनाने के प्रोशेक्षन के शुरुआती गई है उद्घाटन करने वालों ने मिलकर एक दीप तो जला दिया ताकि रोशनी पहले काम बढ़े लोगों को रोजगार मिले और सब के घरों में उजाला हो सके इसलिए सरकार अब भारतिय प्राकर्टिक रॉल एवंग गोंद संसान के साथ M.O.U. करने की तैयारी कर रही है ग्लोबल वार्मिंग ने लाह की खेती पर हमला किया है लेकिन जानकारों ने इसका भी एक रास्ता निकाल लिया है अब कुस्मी लाह के उत्पादन को बहावा दिया जा रहा है ताकि मौसं की मार का असर कम से कम हो प्रेयर पर कुस्मी लाह के लागाने का विजी को अम लोग प्रमोट कर रहे हैं उसी तरह दिवों का जो सची पुशी जो बताये थे किसे में लागा एक दो पौदा है जिसको अम लोग एक साल में लगा करके लाह की खेती शुरू कर सकते हैं उसमें लागी करेंगे इसमें मौसं ये परिवर्तिन हुआ है उसका प्रमोट कम होता है समय के साथ कांच, सांक, शंखा पर प्लास्टिक भी हावी रहा इसमें ना तो वो दमक है और ना ही वो खनक लेकिन अब लाह की चुडियां महिलाओं का खास आकर्शन बन रही है अरून मिश्रा सहरा समय राची